तो ये हमारा फोर्थ लेक्चर है जिसमें हम ComponentIntegration, InputOutput और Angular के कुछ Directives जिसकी मदद से हम Angular में डेटा बाइंडिंग करते हैं और कुछ ऐसी चीज़ें कंडीशंस रन करते हैं जिसकी मदद से हम Angular को और आसान कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इस video के अंदर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं component से। तो हम Angular की जो डॉक्यूमेंटेशन है वो ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखोगे कि component की दो Properties होती हैं, इनपुट और आउटपुट। और इनका ये मतलब होता है कि इनपुट हमें क्या लेना है और आउटपुट हमें क्या देना है। तो इसको हम एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। ये इन्होंने पेरेंट चाइल्ड का रिलेशन दिखाया हुआ है कि हम पेरेंट से चाइल्ड को कैसे InputOutput आप भेज सकते हैं। तो ये हम अभी एक एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, अपने वी एस कोड में आते हैं और यहाँ पे मैंने प्रोजेक्ट को रन करके रखा हुआ है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ वो भी। यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट रन है जो हमने लास्ट टाइम बनाया था। और उसके बाद हम इसके अंदर थोड़े चेंजेस करेंगे, इसका ये जो एक्स्ट्रा कंटेंट है इसको रिमूव करेंगे एंड then हम जो नेक्स्ट टॉपिक वो कवर करेंगे। तो सबसे पहले होम के अंदर आते हैं, यहाँ से हम जो एक्स्ट्रा कंटेंट है इसके एच टी एम एल में ये सारा रिमूव करते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं एच टू टैग में होम component और यहाँ पे थोड़ा लोरम टेक्स्ट लिख लिखते हैं। तो लोरम टेक्स्ट लिखने के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे L O R E M and hundred और ऐसा लिखेंगे तो हंड्रेड वर्ड का एक इनबिल्ट जो टेक्स्ट है वो ऑटोमेटिकली लिख के आ जाएगा। और अगर आपको कोई डमी टेक्स्ट चाहिए तो आप इसकी मदद से लिख सकते हैं।
और अगर आपको कोई डमी टेक्स्ट चाहिए तो आप इसकी मदद से लिख सकते हैं।
तो यही सेम काम हम अबाउट अस component के लिए करते हैं। हम इसको ओपन करते हैं, इसको जो सारा कंटेंट है उसको रिमूव करते हैं और यहाँ पे लेते हैं एच टू टैग और यहाँ पे हम लिखते हैं अबाउट component. उसके बाद हम एक पी टैग लेंगे और उसके अंदर हम वही सेम काम करेंगे, लोरम टेक्स्ट ले लेंगे, पी लोरम हंड्रेड एंड इसको एंटर प्रेस करेंगे और उसके बाद हम जो है अपना पेज जो है वो लोड करेंगे। तो आप यहाँ पे कंटेंट देखेंगे वो चेंज हो चुका है, ये होम का कंटेंट है। उसके बाद यहाँ पे हम लिखेंगे अबाउट, तो जैसे अबाउट लिखेंगे अबाउट का कंटेंट आ जाएगा। तो कई केसेस ऐसे होते हैं कि हमें होम के अंदर ही अबाउट अस पेज भी चाहिए, तो वो हम कैसे रेंडर करवा सकते हैं वो चीज़ पहले हम करते हैं, उसके बाद हम जो InputOutput का जो कॉन्सेप्ट है वो समझेंगे। तो यहाँ पे होम component है, होम component के अंदर पहले हम जाते हैं, यहाँ पे हम गए, उसके बाद यहाँ एंटर प्रेस करते हैं। हमें इसके नीचे अगर वो कंटेंट चाहिए अबाउट अस का तो वो हम कैसे रेंडर करवा सकते हैं, तो उसके लिए हम सेम उसका जो सिलेक्टर है वो यूज, वो यूज़ करेंगे। तो इसका सिलेक्टर है ऐप अबाउट, इसको हम कॉपी कर लेते हैं और एच टी एम एल के अंदर जाएंगे, यहाँ पे हम इसको ऐसे पेस्ट कर देंगे और इसको हमें जो होम component है उसके अंदर रेंडर भी करना पड़ेगा। उसके लिए हम क्विक फिक्स पे जाएंगे, यहाँ पे देखो इंपोर्ट, तो ये जो अबाउट अस का कंपोनेंट है उसको हमारी टी एस फाइल के अंदर इंपोर्ट कर देगा और इसके बाद हम इसको अपने कंपोनेंट के अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी आप जैसे पेज लोड होगा यहाँ पे आप नीचे देखोगे कि जो अबाउट अस का कंपोनेंट है वो रेंडर हो गया। तो जो मैंने रीयूजेबिलिटी की बात की थी वो इसी कॉन्सेप्ट के अंदर आपको क्लियर हो जाएगी कि हम कैसे एक कंपोनेंट को रीयूज़ कर सकते हैं। अभी हम होम कंपोनेंट के अंदर है, इसके अंदर हमें दोनों कंपोनेंट का कंटेंट दिख रहा है और जैसे मैं अबाउट अस में जाऊँगा वहाँ पे आपको उसका कंटेंट दिखना शुरू हो जाएगा। तो इतना ईजी है एक कंपोनेंट के अंदर दूसरे कंपोनेंट को रेंडर करना। कभी-कभी हमारी जो रिक्वायरमेंट ये होती है कि हमने जो ये कंपोनेंट यहाँ पे रेंडर करवाया है अबाउट अस का, इसका हमें कोई कंटेंट जो है वो चेंज करना होता है, क्योंकि आ, कोई चीज़ ऐसी होती है जो हमें dynamic रखनी होती है। जैसे मुझे इसका जो नाम है वो ही चेंज करना है, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ? उसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले अबाउट अस कंपोनेंट में जाएंगे, यहाँ पे हमें एक इनपुट टैग लेना पड़ेगा। तो इनपुट को यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पे लिखना होगा at the rate input and उसके बाद आपको लिखना होगा यहाँ पे टाइटल, मैं टाइटल चेंज करवाना चाहता हूँ, और यहाँ पे एनी, ठीक है। इसके बाद आपको इनपुट को ऊपर रेंडर भी करवाना होगा। इंपोर्ट करवाने के लिए आप इसको अपडेट कर देंगे तो यहाँ पे जो इनपुट है वो इंपोर्ट हो जाएगा। अभी जो ये जो टाइटल है ये हमें पेरेंट वाले कंपोनेंट से चाहिए, तो पेरेंट इसका क्या है, होम, होम इसका पेरेंट है, अबाउट इसका चाइल्ड है। तो हम यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, टाइटल दे देंगे इसको। तो टाइटल देने के लिए हम वो टाइटल यहीं पे लिखेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे अबाउट टाइटल चेंज, ठीक है। ये मैंने चेंज कर दिया टाइटल इसका, और हम इसकी जो एच टी एम एल फाइल है वहाँ पे जाएंगे और जो इसका टाइटल है उसको dynamic कर देंगे। dynamic करने के लिए मैं इसको हटा दूंगा और करली ब्रैकेट्स के अंदर इसको मैं पेस्ट कर दूंगा। अभी मैं इसको जैसे ही सेव करूंगा तो अभी आप इसका आउटपुट देखना। अभी आप जो जो टाइटल देखेंगे ये वो चेंज हो जाएगा ऑटोमेटिकली, क्योंकि हमने पेरेंट जो पेरेंट कंपोनेंट है वहाँ से इसका जो टाइटल है वो हमने चेंज करके ही भेजा हुआ है। तो अभी आप इसका आउटपुट देख सकते हैं। तो ऐसे जो इसका इनपुट है वो टैग काम करता है, कंपोनेंट का इनपुट टैग। अभी हम आउटपुट टैग को समझते हैं कि वो कैसे काम करता है। तो उसके लिए हम वी एस कोड में आते हैं। तो इस कोर्स में ना हम छोटे-छोटे जो शॉर्टकट्स हैं वो भी समझेंगे कि वो हमें आ, कैसे यूज़ करने हैं विजुअल स्टूडियो के अंदर। तो ये अभी हमें ऐसे स्क्रॉल करना पड़ रहा है बार बार, तो इसको हम कैसे सॉर्ट करेंगे? इसको सॉर्ट करने के लिए आपको राइट क्लिक करनी है और यहाँ पे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है, इसको जैसे आप क्लिक करोगे तो ये आपका जो डॉक्यूमेंट है वो पूरा फॉर्मेट हो जाएगा।
तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो है वो आउटपुट का है कि हम एक चाइल्ड कंपोनेंट से पेरेंट के अंदर आउटपुट कैसे भेज सकते हैं। तो वो हम कैसे करते हैं, उसके लिए सबसे पहले हमें इसका सेंटेक्स जो है वो लगाना पड़ेगा कि आउटपुट का सेंटेक्स है ये आउटपुट। उसके बाद हमने ये ऑब्जेक्ट का नाम देना है, उसके बाद new and then event event, उसके बाद इसका जो डेटा टाइप है वो देना पड़ेगा। तो इसको हम जाते हैं अपने चाइल्ड कंपोनेंट के अंदर, यहाँ पे हम इसको लगा देते हैं और यहाँ पे इसको क्विक फिक्स जैसे करोगे आप ये ऊपर इंपोर्ट हो जाएगा। तो ये इंपोर्ट होना ज़रूरी है क्योंकि इसको हमने अपने कंपोनेंट के अंदर यूज़ करना है। तो इसको भी अपडेट कर देते हैं। तो इसका हम नाम लिखते हैं home title change by child component. उसके बाद हमें क्या करना होगा, यहाँ पे एक फंक्शन बनाना होगा चेंज टाइटल नाम का, और यहाँ पे आपको एक ऑब्जेक्ट लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टाइटल एनी एंड then उसके बाद आप लिखोगे this dot home title change by child component, हमने जो नाम लिखा था। उसके बाद यहाँ पे आपको इसको डॉट करोगे, एम्बिट करोगे, एमिट करोगे और एमिट के अंदर आप जो है इसकी वैल्यू पास कर दोगे। तो मैं इसमें टाइटल की वैल्यू पास करता हूँ और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो है हमें इसको एक बटन की क्लिक पे चलाना पड़ेगा। तो वो ही बटन हम इस चाइल्ड वाले कंपोनेंट के अंदर लेंगे। यहाँ पे मैं एक बटन लेता हूँ, बटन टाइप, टाइप भी बटन दे देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है इसको हम चेंज टाइटल लिख देते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं नाम आप। और यहाँ पे मैं क्लिक इवेंट ले लेता हूँ और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पे मैं जो होम का जो भी आ, नाम रखना चाहता हूँ उसके जो टाइटल का वो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, home title change by child component. तो मैंने इसका जो टाइटल है वो चेंज कर दिया। अभी ये जो है चाइल्ड कंपोनेंट का हमने काम कंप्लीट कर दिया। हमने क्या किया, एक फंक्शन बनाया और फंक्शन को हमने एक बटन के अंदर हिट करवा के उसका जो टाइटल है वो चेंज करवा दिया। अभी हमने ये आउटपुट दे दिया, लेकिन ये कहीं पे हमें रिसीव भी तो करना पड़ेगा। हमने यहाँ से सेंड किया तो रिसीव करने के लिए हमें जाना पड़ेगा होम कंपोनेंट के अंदर। तो यहाँ पे भी हमें एक फंक्शन चाहिए और वो फंक्शन क्या करेगा, वो जो है आ, वो फंक्शन क्या करेगा, वो जो हमने वहाँ चाइल्ड कंपोनेंट से जो हमने वैल्यू भेजी है वो यहाँ पे रिसीव करेगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रिसीव टाइटल वैल्यू, कुछ भी लिख सकते हो नाम इसका। और यहाँ पे जो है जो वैल्यू रिसीव है वो हम कर लेंगे। तो वो कैसे करेंगे, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट लेना पड़ेगा टाइटल एंड एनी उसके बाद आपको टाइटल चेंज करवाना है तो मैं यहाँ पे जो टाइटल है उसको ही ले लेता हूँ और इज़ इक्वल टू टाइटल। तो ये वही वाला टाइटल है जो हमने होम एच टी एम एल के अंदर यूज़ करना है और ये वो वाला टाइटल है जो हमें रिसीव होगा। तो हम क्या करते हैं, एक बार इन सभी फंक्शन को रिमूव कर देते हैं तो ये कंफ्यूजन क्रिएट ना करें कोई। तो इस टाइटल को मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जो है वो लगा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। अभी ये जो है हमने जो मेथड बनाया है उसको हमें यहाँ पे यहाँ से उसका जो है आउटपुट है वो लेना पड़ेगा। तो वो आउटपुट हम कैसे लेते हैं, इसमें हम वही चीज़ यूज़ कर सकते हैं जो हमने वहाँ पे InputOutput में यूज़ की थी। जैसे हमने इनपुट में टाइटल यूज़ किया था तो हमने यहाँ पे यूज़ किया। अब जो आउटपुट है उसके लिए भी हमें इसको कॉपी करना होगा और यहाँ पे हमें आ, इस वाले कंपोनेंट के अंदर पेस्ट करना होगा। और उसके बाद इक्वल टू हमने जो न्यू फंक्शन बनाया है उसको कॉल करेंगे, इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट एंड then यहाँ पे जो है टाइटल चेंज करवा देंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे डॉलर इवेंट। उसके बाद हम इसको सेव ऑल करते हैं। एक और चीज़ जो हमने मिस करी है, इसको हमने ना ब्रैकेट में लिखना होगा, ऐसे ब्रैकेट में लिखते हैं और उसके बाद इसको सेव करते हैं एंड then इसका जो आउटपुट है ब्राउज़र के अंदर हम देखते हैं। तो पेज हमारा लोड हो गया है, यहाँ पे हमारा बटन भी आ गया है। इसको जैसे ही मैं क्लिक करूँगा चेंज टाइटल, तो जो हमारा ये टाइटल है वो चेंज हो जाएगा। तो अभी हमने क्या किया, एक चाइल्ड कंपोनेंट से पेरेंट कंपोनेंट के अंदर वैल्यू सेंड करी। तो इतना ईजी है इनपुट और आउटपुट को यूज़ करना। तो उसके बाद जैसे हम प्रोजेक्ट्स करेंगे उसके अंदर मैं इसको और अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा और इसको हम अच्छे से यूज़ भी करेंगे। तो इसका जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो हम देख लेते हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट है Directives. Angular के अंदर हमें इन बिल्ट जो Directives है वो मिलते हैं, जैसे कि if condition, for loop, switch case. तो हम इन इफ़ कंडीशन के साथ स्टार्ट करते हैं कि ये हमें कैसे यूज़ करनी चाहिए और इसका एडवांटेज क्या होता है। तो सबसे पहले हम ब्राउज़र में जाते हैं। कई बार ऐसा केस होता है कि हमें जो कंटेंट है वो किसी कंडीशन में दिखाना होता है और किसी कंडीशन में नहीं दिखाना होता, तो उस केस में हम ngIf का यूज़ करते हैं। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, उसके लिए सबसे पहले हमें ब्राउज़र में जाना पड़ेगा और यहाँ पे मान लो ये हमारा जो चाइल्ड कंपोनेंट है इसके अंदर जो ये कंटेंट है ये मुझे तब चाहिए जब कि एक मैं बटन ले लेता हूँ उसकी वैल्यू ट्रू होगी। तो यहाँ पे मैं एक बटन लेता हूँ और मैं इसको टाइप बटन दे देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्लिक, और यहाँ पे एक फंक्शन बना लेंगे हम और बटन का नाम हम लिख देते हैं कंटेंट हाइड, ठीक है, इससे कंटेंट जो है वो हमारा हाइड और शो शो भी इसी से करवा देंगे अब। तो मैं कंटेंट हाइड शो लिख देता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कंटेंट हाइड शो, ये मैं हम फंक्शन बना लेंगे, इसको कॉपी करते हैं और इसकी जो दूसरी फाइल है टी एस वाली उसमें जाते हैं। यहाँ पे मैं एक फंक्शन बनाता हूँ, तो मैं यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ is content is equal to by default इसकी वैल्यू हम ट्रू देते हैं और यहाँ पे जो है हम इसकी वैल्यू को फॉल्स कर देंगे। ठीक है, इसको दिस के साथ यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि ये हमने ग्लोबली वेरिएबल एक लिया हुआ है। तो ये तो हमने एक फंक्शन बना लिया, लेकिन इसकी अभी हमने कंडीशन नहीं बनाई। कंडीशन बनाने के लिए इसको कॉपी करते हैं और हमारा जो एच टी एम एल वाला पेज है वहाँ पे जाते हैं। यहाँ पे हम इफ़ डेरिवेटिव है वो यूज़ करते हैं। यहाँ पे मैं लिखूँगा इफ़, उसके बाद जो है यहाँ पे कंडीशन लिखूँगा is equal is equal to true. ये भी लिख सकते हो, अगर ये नहीं लिखना चाहते तो आप सीधा ये भी लिख सकते हो। इसका मतलब यही होता है कि ये ट्रू या फॉल्स चेक करेगा। तो इसको हमें बंद कहाँ पे करना है, इसके लास्ट। तो मैंने एक कंडीशन लगा दी कि जब इस कंटेंट ट्रू होगा उस उसके बाद ही हमें जो ये कंटेंट है वो दिखेगा। तो अभी फर्स्ट टाइम पे ये ट्रू ही होगा तो हमें जो विजिबल ही रहेगा कंटेंट है। उसके बाद जब हम बटन पर क्लिक करेंगे तो ये कंटेंट हाइड हो जाना चाहिए। तो ये कंडीशन हमने लगाई है। जैसे मैं इस बटन पर क्लिक करूँगा तो इसका जो कंटेंट है वो हाइड हो गया, लेकिन इस पर जैसे हम क्लिक कर रहे हैं ये शो नहीं हो रहा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम जो फंक्शन है उसको थोड़ा सा चेंज करेंगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ नोट दिस इज़ कंटेंट. तो अभी ये क्या करेगा कि इसकी जो वैल्यू है उसको फॉल्स कर देगा, और अगर इसके में इसमें ट्रू की वैल्यू उसको फॉल्स कर देगा, और अगर इसमें फॉल्स की वैल्यू उसको ट्रू कर देगा। इसको मैं सेव ऑल करता हूँ और इसका आउटपुट अभी हम देखते हैं। तो पेज लोड होने के बाद जैसे ही ये कंटेंट शो होगा वैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो कंटेंट हाइड हो गया, दोबारा क्लिक करेंगे तो ये शो हो गया। तो इतना आसान है एन जी कंडीशन को यूज़ करना। इसके बाद जो इसकी एक एल्स कंडीशन भी होती है उसको भी हम यूज़ कर लेते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एल्स। तो एल्स ब्लॉक में क्या होता है कि हमें वो कंटेंट देना होता है जो हमें इफ़ में नहीं दिखाना लेकिन एल्स में दिखाना है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ this is else content. तो इतना लिख दिया मैंने। अब इसको सेव ऑल करता हूँ। अभी एक कंडीशन में तो ये कंटेंट दिखेगा और दूसरी में ये, तो वो हम देख लेते हैं। यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करूँगा आपको ये दिस इज़ एल्स कंटेंट दिख रहा है। जैसे इस पर क्लिक करूँगा वो हाइड हो जाएगा और दूसरा हमें दिखने लग जाएगा। तो ये था एन जी एल्स कंडीशन। उसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो है वो है फॉर लूप। तो फॉर लूप तो फॉर लूप को समझने के लिए हमें एक ऑब्जेक्ट लेना होगा, लिस्ट टाइप का ऑब्जेक्ट। उसके बाद हम जो है अपना जो काम नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक ऑब्जेक्ट ले लेते हैं। ऑब्जेक्ट लेने के लिए मैं यहीं पे लिखूँगा array list is equal to, और यहाँ पे हम एक एरे डिफाइन कर देंगे। एरे में मैं कुछ भी वैल्यू ले लेता हूँ एक बारी के लिए, तो मैं यहाँ पे टेन जो है वैल्यूज़ ले लेता हूँ। तो इस जो एरे लिस्ट है इसको अभी हमें जो प्रिंट करवाना है हमने एच टी एम एल पेज में, तो वो हम कैसे करवाते हैं, इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे हम एक इसके नीचे ही हम एक फॉर लूप ले लेंगे। तो उसके लिए हम लिखेंगे एट द रेट, उसके बाद फोर, एंड then यहाँ पे हम लिखेंगे आइटम ऑफ एरे लिस्ट और यहाँ पे हम लिखेंगे ट्रैक आइटम। और ये जो हमारी एरे लिस्ट है वो डिफाइन हो गई है। और यहाँ पे हम कुछ भी दे सकते हैं, पी टैग मैं दे देता हूँ एक बारी के लिए, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आइटम। इसको हमें करली ब्रैकेट्स के अंदर लिखना होगा। तो इतना लिखने के बाद आप देखोगे कि जो वन टू टेन काउंटिंग थी वो सारी ब्राउज़र के अंदर आपको प्रिंट होती हुई दिख जाएगी। तो जैसे पेज लोड होगा तो हमारी लूप है वो चलेगी और हमारा जो कंटेंट है वो आपको दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। ऐसे ही किसी तरह का भी डेटा हो वो आप ऐसे दिखा सकते हैं। तो अभी हमें अगर ये वाला सारा डेटा इसी के अंदर चाहिए लूप के अंदर, वो हम कैसे दिखा सकते हैं। इसको मैं पहले कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आता हूँ, अपनी जो एरे लिस्ट है यहाँ पे, यहाँ पे मैं इसको ऐसे लगा देता हूँ। ये हमारा एक ऑब्जेक्ट होगा। अभी जो ये नेक्स्ट ऑब्जेक्ट है यहाँ पे, उसके बाद जो है थर्ड ऑब्जेक्ट है, इसको फॉर्मेट कर लेते हैं। जितना भी हमारा कंटेंट होगा वो हम यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके अलावा इस लिस्ट की हमें ज़रूरत उस टाइम पे पड़ती है जिस टाइम पे हमारे पास प्रोडक्ट्स होते हैं या फिर कोई कंटेंट होता है, उसको हमें रेंडर कराना होता है और वो प्रोडक्ट जो है वो मल्टीपल हो सकते हैं, दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ। तो हम एक एक जो है कंटेंट को ऐसे एच टी एम एल के अंदर नहीं लिख सकते, तो उसके लिए हम लूप का इस्तेमाल करते हैं। अभी मैं जैसे ही सेव करूँगा तो यहाँ पे वन टू दिख रहा था और वहाँ पे आपको जो है वो कंटेंट दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं वही रिपीट कंटेंट हमें यहाँ पे दिख रहा है। तो इतना ईजी है कि लूप के साथ काम करना। लूप का आपको सिंटेक्स याद रखना पड़ेगा, वो उसका सिंटेक्स है फोर, पहले एट द रेट लगाना है, उसके बाद फोर, उसके बाद आइटम ऑफ, उसके बाद आपकी जो लिस्ट है उसका नाम, और इसको हमें एक ट्रैकर देना होता है, ट्रैक जिसे ट्रैक करेगा कि हम कौन से इंडेक्स पे हैं, और हमने इसको ट्रैक कर दे दिया आइटम। तो उसके बाद हमने यहाँ पे प्रिंट कर दिया। इसके बाद एक लिस्ट और होती है जो लिस्ट के अंदर एक और लिस्ट होती है, उसको हम कैसे यूज़ करते हैं। तो उसके लिए पहले मैं इसको रिमूव करता हूँ और यहाँ पे हम वही एरे लिस्ट को डिफाइन करते हैं और हम एक और लिस्ट लेते हैं। तो वो लिस्ट थोड़ी सी एडवांस लेवल की होगी। इसके लिए हम क्या करेंगे, वही एरे ऑब्जेक्ट लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर आ, जो इसके पैरामीटर्स हैं वो लेंगे। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, पहले हम ले लेते हैं प्रोडक्ट प्रोडक्ट, ठीक है। यहाँ पे आप कुछ भी ले सकते हो, मोबाइल, एंड नेक्स्ट जो है उसकी डिस्क्रिप्शन, ठीक है। उसके बाद उसकी इमेज होगी, image S dot P N G, कुछ भी ले सकते हो आप। तो डिस्क्रिप्शन इसकी हमें लिखनी पड़ेगी, टेस्ट डिस्क्रिप्शन, और उसके बाद ऐसे हमें काफ़ी सारे ऑब्जेक्ट लेने पड़ेंगे। यहाँ पे हम लिख लेते हैं लैपटॉप। तो मैं जल्दी जल्दी ये लिस्ट पूरी डिफाइन कर लेता हूँ। तो मैंने पूरी लिस्ट डिफाइन कर दी है। अभी इस लिस्ट को हमें कैसे यूज़ करना है, तो उसके लिए हम वही एच टी एम एल में आएंगे और यहाँ पे मैं लिखूँगा सबसे पहले आइटम डॉट प्रोडक्ट। तो आइटम डॉट प्रोडक्ट, उसके बाद हमें एक और टैग लेना पड़ेगा, ये भी हम पी टैग ले लेते हैं। तो यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा आइटम डॉट डिस्क्रिप्शन, ठीक है। एंड नेक्स्ट जो है हमें जो इसकी इमेज है वो लेनी पड़ेगी। तो इमेज हम इसके ऊपर ले लेते हैं, इसको पी टैग में लेते हैं क्योंकि अभी हमारे पास इमेज का कंटेंट नहीं है, हमें सिर्फ उसकी जो स्ट्रिंग है उसका नाम है वो दिखाना है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं आइटम डॉट इमेज। तो ये तीनों चीज़ें मैंने ले ली। उसके बाद मैं इसको सेव ऑल करूँगा। तो अभी आप देखोगे कि जैसे हमारा प्रोडक्ट होता है वैसे ही हमें यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्ट्स दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। तो वो आप ये देख सकते हैं, ये एक ऑब्जेक्ट है, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड हो गया। तो ऐसे करके हम जो प्रोडक्ट्स है वो दिखा सकते हैं। तो जैसे ई कॉमर्स वेबसाइट्स होती हैं उसके अंदर हम ऐसे ही प्रोडक्ट्स दिखाते होते हैं, ऐसे ही रेंडर करते होते हैं। तो इतना ईजी है फॉर लूप के साथ काम करना। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है एन जी switch. तो एन जी switch को हम कैसे यूज़ करते हैं उसको हम अभी हम डिफाइन करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम वी एस कोड में आते हैं और यहाँ पे एक न्यू component क्रिएट कर लेते हैं। component क्रिएट करने के लिए मैं टर्मिनल ओपन करूँगा और यहाँ पे कमांड टाइप करूँगा एन जी जनरेट, उसके बाद C for component and then component का नाम। तो मैं यहाँ पे लिख दूँगा switch, केस, मैं switch केस नाम से कंपोनेंट बनाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे एक switch केस नाम का कंपोनेंट क्रिएट हो जाएगा। तो जैसे ही क्रिएट होगा उसके बाद हम उसकी जो राउटिंग है वो करेंगे। तो राउटिंग करने के लिए हम app dot routing dot T S file के अंदर उसको इंपोर्ट करेंगे। तो हमारी फ़ाइल जो है वो क्रिएट हो चुकी है। तो मैं राउटिंग में जाता हूँ, तो यहाँ पे एक राउट क्रिएट कर लेता हूँ। मैं लिखता हूँ पाथ, उसके बाद यहाँ पे हम लिखते हैं switch case and then component का नाम कंपोनेंट और उसके बाद switch केस कंपोनेंट यहाँ पे मैं लिख देता हूँ और इसको अभी हम अपने ब्राउज़र के अंदर रन करके देख लेते हैं। तो मैंने इसको सेव कर दिया और यहाँ पे मैं switch केस जो कंपोनेंट मैंने बनाया है उसको मैं यहाँ पे ओपन करूँगा। तो आप देख देख सकते हैं कि switch केस वर्क्स करके हमारा जो कंपोनेंट है वो रेंडर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट हम इसके अंदर कोड करते हैं। तो मैं इस कंपोनेंट को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको ओपन किया। पहले हम एक ऑब्जेक्ट ले लेते हैं जिसकी मदद से हम जो switch केस है वो चलाएंगे। तो मैं एक लिस्ट ले लेता हूँ, लिस्ट, उसके बाद लिस्ट के अंदर क्या होएगा, हमारे अलग अलग कलर हो जाएंगे। तो तो वो ये जो लिस्ट है ये मैं एक यूज़र की लिस्ट लेता हूँ। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले नेम लेता हूँ। नेम, यूज़र का नेम क्या होगा, नेम आप कुछ भी ले ले सकते हैं। और उसके बाद उसका जो रोल है वो क्या होगा, उसका रोल होगा WebDevelopper. उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद नेक्स्ट जो है हम ले लेते हैं इसकी सैलरी। तो सैलरी हम देते हैं यहाँ पे, ऐसे ही मैं दो तीन रिकॉर्ड्स ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन रिकॉर्ड ले लिए। सबसे पहले हम इनको बाइंड कर लेते हैं। पहले मैं आपको switch केस का कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। तो अभी हम क्या करेंगे, रोल के बेस पर उसका जो आ, कलर है, उसका डिव का कलर है या फिर उसका जो डिज़ाइन है वो चेंज करेंगे। तो वो जो मैं करूँगा थोड़ा सा आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। सबसे पहले हम ये जो लिस्ट है इसको बाइंड कर लेते हैं लूप की मदद से। तो मैं यहाँ पे फॉर लूप लेता हूँ, उसके बाद item of list and then हम लेंगे tracker, track and then यहाँ पे हम लिख देंगे आइटम। एंड उसके बाद यहाँ पे हम अपने जो H T M L tags हैं वो ले लेते हैं। सबसे पहले पी टैग, यहाँ पे मैं लिखा देता हूँ नेम, नेम आएगा हमारा आइटम डॉट नेम, उसके बाद है रोल एंड then है सैलरी। तो इसका एक बार हम आउटपुट देख लेते हैं कि ब्राउज़र में हमें ये कैसा इसका आउटपुट दिख रहा है, और उसके बाद जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वो देखते हैं। तो पेज लोड हो रहा है, उसके बाद हम इसका जो आउटपुट है वो देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नेम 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 करके आ रहा है क्योंकि हमने वहाँ पे नेम ही दिया और यहाँ पे हमें लिखना था रोल, ठीक है, और यहाँ पे हमें लिखना था सैलरी। और इसको भी हम एक डिव के अंदर ले लेते हैं क्योंकि हम इसको थोड़ा सा स्टाइल कर देते हैं तो ये थोड़ा सा बेटर लगेगा। और इसको मैं सेव करता हूँ, यहाँ पे मैं क्लास दे देता हूँ मेन डिव, इसको सेव करते हैं। अब इसको थोड़ा सा स्टाइल करते हैं और पेज को लोड होने दो, फिर हम इसका जो स्टाइल है वो करेंगे। तो इसको हम इंस्पेक्ट करते हैं, उसके बाद हम अपना डिव सेलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले डिव मैंने सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद इसको मैं विड्थ दे देता हूँ 200 पिक्सल एंड बैकग्राउंड कलर एक बार कुछ भी दे देते हैं क्योंकि हमें इसको देखना, हाईलाइट करना है कि कैसा दिख रहा है। पैडिंग, पैडिंग दे देते हैं 15 पिक्सल, ठीक है। तो ये कार्ड टाइप बन गया, इसका जो कलर है वो हम चेंज कर लेते हैं। तो मैंने इसका कलर भी चेंज कर दिया। उसके बाद हम जो है ये सी एस एस यहाँ पे पेस्ट कर देंगे मेन डिव, और यहाँ पे अपनी सी एस एस पेस्ट कर देंगे। तो उसके बाद नेक्स्ट जो है आ, इसको सेव करते हैं। सेव करने के बाद आप देखेंगे कि जो डिज़ाइन है वो पूरे कार्ड्स में आ जाएगा। और इसमें थोड़ा थोड़ा हमें स्पेस भी चाहिए, उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मार्जिन they देंगे, मार्जिन फाइव पिक्सल, तो इनमें स्पेस आ जाएगा और ये डिफ्रेंशिएट हो जाएंगे इजीली, ठीक है। और इसके बाद हम क्या करते हैं, जो ये रोल है तो हमें जो रोल का कलर है वो चेंज चाहिए उस केस में, जिस केस में ये वेब डेवलपर है या डिज़ाइनर है या एसईओ पर्सन है। तो वो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे क्लासेस बना लेते हैं। डेवलपर, डेवलपर के अंदर हम कलर देंगे एक्वा, उसके बाद ऐसे ही हम डिज़ाइनर और एसईओ पर्सन के लिए बना लेते हैं, डिज़ाइनर एंड एसईओ। और यहाँ पे हम इनका कलर जो है वो चेंज करते जाते हैं। इसका ग्रीन हो गया, इसका हम रेड टाइप दे देते हैं कुछ, तो मैंने तीनों का कलर चेंज कर दिया। अभी इसको हमें इम्प्लीमेंट यहाँ पे कैसे करना है, क्योंकि हम यहाँ पे लूप यूज़ कर रहे हैं, तो उस केस में हम क्या करेंगे, तो हमें रोल के अंदर रोल जो है switch केस चलाना है। यहाँ पे हम लगाएंगे एट द रेट switch, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे देंगे केस और यहाँ पे हम केस लगाएंगे item dot role is equal to is equal to हमारा रोल जब होगा WebDevelopper, तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। जब हमारा रोल WebDevelopper होगा तो ये वाला दिखना चाहिए, इसको हम क्लास दे देते हैं डेवलपर, ठीक है। इसको हम कोई भी कंडीशन दे देते हैं एक बारी के लिए, फिर मैं आपको ये क्लियर करूँगा ये हमने क्यों लगाया। तो मैंने एक केस बना दिया है, अभी एक और केस बनाना पड़ेगा। यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ इसको, तो हमारे पास तीन वैल्यूज़ हैं तो तीन केस बनाने पड़ेंगे हमें। तो मैंने तीनों केस यहाँ पे बना दिए है और इनकी जो क्लासेस हैं वो यहाँ पे मैं डिफ़ाइन कर देता हूँ। तो नेक्स्ट जो है डिज़ाइनर एंड थर्ड जो है एसईओ, और इनकी जो कंडीशंस हैं वो भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं कि ये मैच हो तो ये दिखाई देना है और ये मैच हो तो ये। तो मैं एसईओ को भी कॉपी करता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो हमने switch केस जो कंडीशन है वो लगा दिया। अभी हम इसको सेव ऑल करते हैं और इसका आउटपुट देखते हैं, देन मैं इसको आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो आप कलर देखोगे कि इन सभी का चेंज हो गया जैसे जैसे हमने उनका कलर दिया था। तो ये हम इस केस में ऐसे भी कर सकते हैं कि इसको हम बाहर लगा दें और जो नेम है हम यहाँ पे दिखा दें ऐसे। तो ये अभी हमें यहाँ पे switch में एक केस में दिया, दूसरे में भी देना पड़ेगा, सेम हमें तीसरे में भी देना पड़ेगा और सेम सैलरी के लिए। तो इससे क्या होगा कि हमारे जो तीनों है उनके तीनों का कलर जो है वो चेंज हो जाएगा। और इसको हम फॉर्मेट कर देंगे डॉक्यूमेंट को पूरे को, तो ये फॉर्मेट हो जाएगा। इसको मैं सेव ऑल करता हूँ और इसका आउटपुट आप देखोगे तो ये पूरे का पूरा जो है कलर इनमें सब में आ जाएगा। तो पेज लोड होने के बाद आप इसका आउटपुट देख लेना। तो इसका जो कलर है इसीलिए नहीं आया क्योंकि हमने उसको switch केस के अंदर तो ले लिया लेकिन उनको हमने क्लास डिफाइन नहीं करी। तो इनको क्लास भी देनी पड़ेगी सेम वही। यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ क्लास और यहाँ पे भी क्लास पेस्ट कर देता हूँ इसकी। सेम हम डिज़ाइनर के लिए करते हैं और सेम एस पर्सन के लिए।
तो ये मैंने सभी को क्लासेस दे दी। अब हम चलते हैं ब्राउज़र के अंदर और इसका आउटपुट देखते हैं। तो आप सभी का जो कलर है वो देख सकते हैं चेंज हो गया। तो इतना इजी था switch केस को यूज़ करना। तो इस वीडियो में हमने कंपोनेंट का चाइल्ड और पेरेंट रिलेशनशिप जो है वो समझा और उसके बाद हमने Angular के डायरेक्टिव के बारे में समझा, जैसे कि इफ़ कंडीशन क्या होती है, else कंडीशन क्या होती है और फॉर लूप क्या होती है, switch केस क्या होता है। ये सारा हमने इस वीडियो के अंदर कवर किया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।